DYNAMICS गति विज्ञान आज हम करा रहे हैं कार्य सामर्थ्य और ऊर्जा, WORK POWER AND ENERGY. तो ये चैप्टर भी इंपॉर्टेंट है, इससे भी एक क्वेश्चन TGT PGT में पूछा जाता है। तो आज हम दे रहे हैं इस चैप्टर का फुल BASIC CONCEPT. अगर ये कंसेप्ट आपके क्लियर है तो नेक्स्ट वीडियो में जो हम क्वेश्चन कराएंगे वो आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं। मैं SP SAINI, आपका हमारे इस चैनल पर स्वागत है। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। तो सबसे पहले कार्य, देखिए कार्य किसे कहते हैं पहले तो हमें ये मालूम होना चाहिए। तो बल लगाकर किसी वस्तु को बल की दिशा में विस्थापित करने की क्रिया को कार्य कहते हैं। जैसे मान लीजिए ये कोई बॉडी है और इसमें हम फोर्स लगाएं और फोर्स लगा के इसको यहाँ तक ले आए ऐसे करके, तो हमने इस पे एफ फोर्स लगाया और यहाँ से यहाँ तक ये डी दूरी तक इसको हम खींच के ले गए। तो बल लगा किसी वस्तु को बल की दिशा में विस्थापित करने की क्रिया को कार्य कहते हैं। यानी अगर आप इसे उठा के यहाँ से यहाँ तक ले आए तो इस क्रिया को हम कार्य कहते हैं। और कार्य जो को हम W यानी कि वर्क, वर्क का जो पहला वर्ड है W से डिनोट करते हैं। और ये जो होता है लगाए गए बल और जितनी दूरी आप बल को ले जाते हैं, पिंड को ले जाते हैं, बॉडी को ले जाते हैं, उनके गुणनफल के बराबर होता है। तो यहाँ पे देखिए हमने और भी थ्योरी यहाँ पे दी है। यदि किसी वस्तु पर बल F लगाकर बल की दिशा में d दूरी तक विस्थापित किया जाता है तो किया गया कार्य W निम्न होगा। देखिए यहाँ पे बॉडी F थी, d दूरी तक विस्थापित किया गया और इसे यहाँ पर हम ले गए तो कार्य हो गया W is equal to F into D, अर्थात किया गया कार्य यानी कि वर्क जो होगा लगाए गए बल और विस्थापन के गुणनफल के बराबर होता है। यानी कि वर्क जो होता है वो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के प्रोडक्ट यानी मल्टीप्लाई के इक्वल होता है। यदि डिस्प्लेसमेंट विपरीत दिशा में यानी विस्थापन जो है वो अपोजिट डायरेक्शन में हो, यानी कि आप बल तो इधर लगा रहे हैं लेकिन विपरीत दिशा में विस्थापन हो रहा है, तो वहां जो कार्य होगा वो ऋण हो जाएगा। कार्य का जो मात्रक होता है वो जूल होता है। कैसे निकालते हैं, देखिए ये फॉर्मूला है, बल का मात्रक डी विस्थापन, बल का मात्रक होता है न्यूटन, विस्थापन दूरी है, दूरी का मात्रक होता है मीटर, तो कार्य का मात्रक हो गया न्यूटन मीटर। और न्यूटन मीटर को जूल भी कहते हैं एम के एस पद्धति में। और डाइन अगर सी जी एस पद्धति में लिखना है कार्य का मात्रक तो लिखेंगे न्यूटन की जगह डाइन सेंटीमीटर, या डाइन की जगह हम लिख सकते हैं अर्ग, डाइन सेंटीमीटर की जगह हम अर्ग भी कह सकते हैं सी जी एस पद्धति में। अब देखिए अगर ये जो बल है हम यहाँ पर लगा रहे हैं, अगर इसका विस्थापन सीधा ना होके कुछ एंगल पे हो तो क्या होगा, तो कुछ इस तरह की कंडीशन होगी जैसे कि आपको चित्र में दिख रहा है। यदि किसी वस्तु पर बल F लगाने से विस्थापन थीटा दिशा में हो तो क्या गया कार्य। जैसे मान लीजिए यहाँ पे बल लगाया और बल लगाने से विस्थापन क्या हो गया, थीटा दिशा में हो, हो गया, तो कार्य कितना होगा। तो इसके लिए पहले हमें इसका क्षैतिज बल निकालना पड़ेगा। क्षैतिज बल हो जाएगा डी कोस थीटा आधार बटे कर्ण से। क्योंकि फॉर्मूला होता है कार्य बल गुणा बल की दिशा में विस्थापन, तो हमने जब इस पे बल लगाया तो वो थीटा एंगल पर विस्थापन हो गया ऐसे, लेकिन जो सीधी डायरेक्शन में बल होगा उसके गुणनफल के बराबर होगा। तो सीधी डायरेक्शन में कितना बल कार्य कर रहा है, डी कोस थीटा। जैसे मान लीजिए आप कोई है यहाँ पे किसी पिंड पे इस पे फोर्स लगा रहे हैं, लेकिन वो ऐसे इधर सीधा ना जाके ऐसे चले जाए, तो इस डायरेक्शन में जितना भी इसके द्वारा फोर्स लग रहा होगा वो और इसके गुणनफल को हम क्या कहते हैं, कार्य कहते हैं। और ये डी कोस थीटा, ये हो गया कार्य, वर्क हो गया force into D cos theta, यानी बल इंटू डी कोस थीटा। अब यहाँ पर देखिए थीटा पे क्या है, अगर थीटा न्यून कोण है यानी कि 90 डिग्री से कम है, एक्यूट एंगल है, एक्यूट एंगल है तो कार्य धनात्मक होगा, यानी जो वर्क होगा वो पॉजिटिव होगा। और यदि थीटा अधिक कोण है यानी ऑब्ट्यूज एंगल है, 90 डिग्री से अधिक है, तो कार्य जो होगा यानी कि जो वर्क होगा वो निगेटिव होगा। और यदि थीटा लंबवत है तो कार्य शून्य होगा। जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति सर पे अटैची रख के चलता है प्लेटफॉर्म पे, तो उसके द्वारा किया गया कार्य बताइए। क्योंकि अटैची लगेगा तो उसका जो बल होगा वो 90 डिग्री के एंगल पर कार्य करेगा, और जब 90 डिग्री के एंगल पर कार्य करेगा तो क्षैतिज विभाजित भाग जो हो जाएगा इसका वो हो जाएगा कोस 90, डी कोस 90, कोस 90 की वैल्यू जीरो, इसलिए क्या गया कार्य शून्य हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब नेक्स्ट है जूल तथा अर्ग में संबंध। देखिए एक जूल बराबर होता है दस की घात सात अर्ग, इसको आप याद कर लीजिए, जब हम क्वेश्चन करेंगे तो इसकी हमें जरूरत पड़ेगी। एक जूल is equal to दस की घात सात अर्ग। सामर्थ्य, आप देखिए सामर्थ्य कैसे कहते हैं, इसको हम समझते हैं। तो सामर्थ्य क्या होता है, किसी कर्ता के कार्य करने की दर अर्थात एकांक समय में किए गए कार्य को सामर्थ्य कहते हैं। यानी कि आपने एक सेकेंड में एक, एक, एक वस्तु बल लगाया और उसे दो सेकेंड में कहीं तक ले गया खिसका के, तो जितने समय में अगर उस वर्क को आप समय के अंतर्गत करते हैं तो उसको ही हम क्या कहते हैं, सामर्थ्य कहते हैं। यानी किसी कर्ता के कार्य करने की जो दर होती है, दर से मतलब होता है समय से, अर्थात एकांक समय में किए गए कार्य के को सामर्थ्य कहते हैं। यदि बल P, यानी किसी वस्तु पर हमने क्या लगाया, बल P लगाया, फोर्स P लगाया, और उसे टी समय में हमने डिस्प्लेसमेंट कितना हो गया, S हो गया, तो कार्य होगा, सामर्थ्य होगा कार्य बटे समय, एकांक समय में किया गया कार्य। वो कार्य हम जानते हैं होता है P इंटू एस, यानी बल इंटू विस्थापन, ठीक है। और S अपॉन टी को हम वेग भी बोलते हैं। तो कहने का मतलब यह सामर्थ्य का फॉर्मूला हुआ बल गुणा बल की दिशा में वेग। ये देखते हैं नेक्स्ट, सामर्थ्य का मात्रक। अब देखिए सामर्थ्य का मात्रक, कई मात्रक होते हैं सामर्थ्य के, तो उसमें देखिए सबसे पहले क्या है, यदि किसी कर्ता द्वारा यानी कि किसी ऑब्जेक्ट द्वारा एक सेकेंड में किया गया कार्य एक जूल हो, यानी उसके द्वारा जो वर्क है वो एक जूल हो, तो उसकी पावर एक वोट कहलाती है, यानी एक वोट बराबर होती है एक जूल कार्य प्रति सेकंड, यानी एक सेकंड में किया गया जो वर्क होगा वो कहलाएगा एक वॉट, और एक वॉट यानी एक जूल जो होता है वो दस की सात अर्ग के बराबर होता है। तो एक वाट किसके बराबर हो गया, दस की घात सात अर्ग कार्य प्रति सेकंड। सामर्थ्य का बड़ा मात्रक जो होता है वो किलोवाट होता है, यानी कि हमें बड़ा, जैसे मान लीजिए एक सेंटीमीटर है, एक मीटर है, किलोमीटर है, इसी तरह से जो सामर्थ्य है यानी पावर है उसका जो छोटा मात्रक है वो वाट है और जो बड़ा मात्रक है वो किलोवाट है। एक किलोवाट बराबर होता है दस की घात तीन वाट। अब इसको हम ऐसे लिख सकते हैं एक वाट, और एक वाट के स्थान क्या लिख सकते हैं, दस की घात सात अर्ग। तो कहने का मतलब है एक किलो वाट बराबर हो गया दस की घात दस अर्ग कार्य प्रति सेकंड। तो ये जो फॉर्मूले हैं आप इनको अच्छे से याद कर लीजिए, समझ लीजिए। समझ के अगर आप इन फॉर्मूलों को करोगे तो क्या होगा, जब हम क्वेश्चन कराएंगे वो आपको बड़े आसानी से समझ में आ जाएगा। इसका जो नेक्स्ट पार्ट होगा उसमें हम क्वेश्चन कराएंगे, जितने भी इंपॉर्टेंट इस चैप्टर के क्वेश्चन होंगे वो हम कराएंगे। तो इस पार्ट में हम इसकी थ्योरी दे रहे हैं जिससे आप क्वेश्चन आसानी से कर पाएँ। अब देखिए नेक्स्ट है अश्व शक्ति। अश्व का मतलब होता है घोड़ा, यानी एक घोड़े की शक्ति। तो एक घोड़े की जो शक्ति होती है, एक यदि कोई करता प्रति सेकंड 746 जूल कार्य करता है, यानी एक कोई भी करता अगर एक सेकंड में 746 जूल कार्य कर ले तो उस कार्य को हम बोलते हैं अश्व शक्ति। यदि कोई करता प्रति सेकंड 746 जूल कार्य करता है तो कर्ता की शक्ति को एक अश्व शक्ति कहा जाता है। तो एक अश्व शक्ति का मतलब कितना हो गया, 746 जूल कार्य कितने सेकंड में, एक सेकंड में। और एक सेकंड एक जूल बराबर होता है, एक जूल, जूल कार्य प्रति सेकंड को हम वॉट भी कहते हैं, यानी एक अश्व शक्ति बराबर हो गया 746 वॉट. तो ये रिलेशन है किलोवाट और अश्व शक्ति में संबंध। तो किलोवाट और अश्व शक्ति में संबंध कैसे निकालेंगे, एक किलोवाट हम जानते हैं एक हज़ार वाट के बराबर होता है, 746 से ऊपर नीचे हमने गुणा कर दी और 746 की जगह लिख सकते हैं एक अश्व शक्ति, और 746 एक हज़ार को भाग देंगे तो आएगा 1.34, यानी कि एक किलोवाट बराबर हो गया 1.34 अश्व शक्ति। नेक्स्ट है मीट्रिक अश्व शक्ति। देखिए ये इंपॉर्टेंट है, इस पर आधारित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मीट्रिक पद्धति में शक्ति का एक और मात्रक मीट्रिक अश्व शक्ति होता है, यानी कि मीट्रिक पद्धति में शक्ति का जो अभी हमने पीछे पढ़ा उसी का ही दूसरा मात्रक है मीट्रिक अश्व शक्ति। अब कहते किसे, देखिए यदि कोई करता एक मिनट में, कोई करता एक मिनट में कितना 4500 मीटर किलोग्राम कार्य, अर्थात प्रति सेकेंड 75 मीटर किलोग्राम, 75 मीटर का मतलब इसको हमने क्या करा 60 से भाग दे दिया। तो देखिए जब हम इसको 60 से भाग देंगे तो 0 से 0 कट गया, छः सत्ते बयालीस और छः पंजे, छः सत्ते बयालीस तीन, जीरो छः पंजे यानी 75। तो यदि कोई करता एक मिनट में इतने मीटर किलोग्राम कार्य करता है, अर्थात या प्रति सेकेंड 75 मीटर किलोग्राम करता है, तो कर्ता की शक्ति को एक मीटर अवशक्ति कहा जाता है। ठीक है, इसको आप डेफिनेशन समझेंगे। यदि कोई करता है एक मिनट में 4500 मीटर किलोग्राम कार्य, या इसे ऐसे भी कह सकते हैं प्रति सेकंड 75 मीटर किलोग्राम कार्य करता है, तो कर्ता की शक्ति एक मीटर अपशक्ति कही जाती है। और एक मीटर अपशक्ति का मतलब क्या है, 75 मीटर किलोग्राम कार्य प्रति सेकेंड। इसको जूल में चेंज करने के लिए 9.8 से हमने गुणा कर दिया। जब इसकी गुणा करेंगे तो आएगा 735 जूल कार्य प्रति सेकेंड, ठीक है। तो एक मीटर शक्ति बराबर होता है 735 जूल कार्य प्रति सेकेंड। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब देखिए ये रिलेशन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे आप देख लीजिए अच्छे से। तो क्या है, एक मीटर शक्ति जो ये तो अभी हमने बताया था 75 मीटर किलोग्राम कार्य प्रति सेकेंड, इसको 9.8 से गुणा करिए तो जूल में चेंज हो गया, ये जूल का प्रति सेकेंड हो गया, और इसको हम क्या वोल्ट भी बोलते हैं। अब देखिए अगर अब इसको अपशक्ति में चेंज करना है तो क्या करा हमने 746 से ऊपर नीचे गुणा कर दी यहाँ पे, और 746 वोल्ट के स्थान पर हम ले सकते हैं एक अपशक्ति, और इसको 735, अब हमें क्या निकालना है, एक अपशक्ति निकालनी है, तो एक अपशक्ति कितनी हो जाएगी, ये पलट जाएगा इधर जाके, ये ऊपर पहुंच जाएगा, इधर पलट जाएगा, 746 ऊपर 735 नीचे, यानी एक अपशक्ति बराबर हो गया 746 बटे 735 एक मीटर अपशक्ति। तो कहने का मतलब ये है कि अपशक्ति में अगर हमें अपशक्ति को मीटर अपशक्ति में चेंज करना है तो 735 बटे 746 से गुणा करनी पड़ेगी। तो अपशक्ति में 735 बटे 746 से गुणा करने पर मीटर अपशक्ति ज्ञात हो जाती है, ठीक है। तो सीधा यह है, अगर आपको अपशक्ति कहीं पर दिया हुआ और उसको मीटर अपशक्ति में चेंज करना है तो 735 बटे 746 से गुणा कर देंगे। तो इसको आप देखें। और देखिए ये एक इम्पोर्टेंट फॉर्मूला, इस पर काफ़ी क्वेश्चन इसमें होंगे। तो क्वेश्चन क्या है फॉर्मूला, मीटरी अपशक्ति ज्ञात करने के लिए व्यापक सूत्र, मीटरी अपशक्ति बराबर होता है बल गुणा बल की दिशा में वेग बटे 75। इस फॉर्मूले की हेल्प से काफ़ी क्वेश्चन होने वाले हैं, इसको आप याद कर लीजिए। मीटरी अपशक्ति बराबर बल गुणा बल की दिशा में वेग। यहाँ पे जो ध्यान देने वाली बात यह है कि बल जो लिया जाएगा वो किलोग्राम में लेना है, ठीक है, किलोग्राम में लेना, और जो वेग लेना वो मीटर प्रति सेकंड में लेना। तो ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं, और ये हमने जो थ्योरी थी इस चैप्टर की पहली एक्सरसाइज की वो हमने आपको बता दी है। अब इसके जो नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें हम जितने भी क्वेश्चन इस एक्सरसाइज के बनेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो हम कराएंगे, और सबसे लास्ट वाली तीसरी वीडियो हम देंगे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। तो हम तीन वीडियो इस चैप्टर के देंगे। पहली वीडियो तो होगी थ्योरी वाली, दूसरी में क्वेश्चन होंगे इंपॉर्टेंट, उसके बाद जो तीसरी वीडियो आएगी उसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देंगे, जितने भी अभी तक आए हुए होंगे या जो और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होंगे वो हम तीसरी वीडियो में देंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, जिससे अगली वीडियो की जो नोटिफिकेशन है वो तुम्हें टाइम से मिलती रहे। अगर आपको इसके सॉल्यूशन का पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, उसमें हम इसका जो पीडीएफ है वो डाल देंगे, जिससे आप अच्छे से नोट्स बना सको। अगली वीडियो तक के लिए आप हमारे चैनल बने रहें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।